तीन दिसंबर अंतर राष्टे विकलांग दिवस बंदनों को तोड़ो दर्वाजों को खोलो सभी का विकास साम वेसी समाज में था अंतर राष्टे विकलांग दिवस का उद्दे से अधुनिक समाज में सारे की चूट से अश्रम लोगों के साथ हो रहे भेदवाब को समाज किया जाना है इस भेदवाद में समाज और रेकी दोनों की भूमी का रेखांतित होती रही है 12 सरकार दुआरा किये गए परियास में सरकारी सेवा में अरक्षन देना योजनाओं में विकलांगों की भाग्यदारी को परमुक्ता देना तो शामिल किया जाता रहा है अंतर राष्टे विकलांग दिवस के मुख्य विंदू स महासवा ने सयुक्त राष्टे संके साथ मिलकरवस 1983-1992 को अंतर राष्टे विकलांग दिवस दसक घोषित किया भारत में विकलांगों से सम्मधित योजनाओं का कार्य समाजिक नियाए एक अधी रिक्ता मंत्रालिय के आधनी होते हैं समाज को संदेज देना चाहते हैं दुनिया में आज हचारों लाखों विकलांगता के सिखाव हैं विकलांगता अधिशाप नहीं है क्योंकि सारिक आभावों को यदि प्रेणा बना लिया जाए तो विकलांगता व्यक्तित विकास में सायक हो जाती है मेडम केलर कहती है कि विकलांगता हमारा प्रेट च्छन है देखने का तरीका यदि शकारात्मक्त रहे जाए तो आभाब भी विशेस्ता बन जाते हैं विकलांगता से ग्रश लोगों का मजाख बनाना उन्हें कमजोर समझना और उनको दूसरें कर अप्षित समझाना बास जगाने वाले बने ना कि उसे कमजोर समझें और ना मजाख उड़ाएं भारत में विकलांगता भारत विकासी देशों की गिंती में आता है विज्ञान के इस यूग में हमने कैई उचाईयों को छुआ है लेकिन आज भी हमारे देश हमारे समाज में कैई लोग हैं जो हिंद रश्टी जीरने को मजबूर हैं वो लोग जो किसी दुरगतना या प्राकरती अब्दा के सिकार हो जाते हैं या जो जनम से ही विकलांगा होते हैं समाज भी उन्हें हिंद रश्टी से देखता है जब कि वह लोग सायता और सानभूती के योगय होते हैं ये थी SM News की रिपोर्ट